Hello friends, my name is Kuldeep Sharma and you watching KS tips channel. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है washing machine के ऊपर। यहाँ पे ये एक washing machine है, Videocon कंपनी की है और इसमें दिक्कत ये आ गई है कि इसका जो ड्रायर का ड्रम है वो टूट गया है और सील भी ख़राब हो गई है और dump valve भी ख़राब हो गया है, शोकर भी ख़राब हो गया है। यहाँ पे हम ये देखिए washing machine की मोटर निकाल के लाए हैं जो आपको पहले दिखाई थी, और उसकी पुली भी हमने चेंज कर दी। पे एक तरह से जो washing machine की ड्रायर की मोटर है न्यू हो गई है। ये ब्रेक जो पैनल होता है, ब्रेक लगती है जिसके सब साथ, तो वो भी हमने जो प्लेट है न्यू डाल दी है। यहाँ पे जो पुली है उसको काफ़ी जंग लग गया था और उसके बोल्ट टाइट करने में दिक्कत आ रही थी और जो ड्रम का रोड लगी हुई थी उसको निकालने में भी दिक्कत आ रही थी, तो इसलिए इसकी जो पुली है वो चेंज कर दी है। नीचे लगे हैं इसके शोकर, तो शोकर एक टूटा हुआ था, तो यहाँ पे हमें पूरा सेट ही चेंज करना पड़ा क्योंकि अनबैलेंसिंग हो जाती है, तो इसलिए हमने पूरा सेट ही चेंज कर दिया है। तो अभी जो हमारी मोटर है वो अच्छे से हमने फिट कर दी है। यहाँ पे ब्रेक जो पैड, पैडल होता है उसको भी हमने चेक कर लिया है कि कहीं दिक्कत तो नहीं दे रहा, लग तो नहीं रहा, तो प्रॉपर तरीके से पूरी मोटर है वो वर्क करने के लिए तैयार हो गई है। तो अभी इसको फिट करना है। यहाँ पे ये जो कागज़ आप देख रहे हो प्लास्टिक का, तो इसको सेफ्टी पर्पज़ के लिए यहाँ पे यूज़ किया गया कि क्योंकि काफ़ी टाइम क्या होता है कि washing machine की जो सील होती है वो फट जाती है और उसके कारण नीचे पानी आने लग जाता है और मोटर के ऊपर आके उसको बंद कर देता है। उस पानी से बचाने के लिए हमने यहाँ पे इसका यूज़ किया है। यहाँ पे हमारे जो बोल्ट हैं वो लग गए हैं। इनको अच्छी तरह से ती, तीन बोल्ट होते हैं, अच्छी तरह से लगा देना आपने। यहाँ पे हमने लगा दिए हैं। तो हमारी जो लोकेशन है वहाँ पे हम आ गए हैं जहाँ से हमें कंप्लेंट मिली थी। तो ये Videocon की machine है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसकी अभी हमने जो सील है वो भी नहीं लगाई है, ये इसकी सील है। यहाँ पे इसकी जो सील लगनी है वो लगाएंगे। उसके बाद इसका मोटर लगाएंगे। मोटर लगाने के बाद dump valve लगाएं, dump valve लगाने के बाद इसके कनेक्शन करेंगे और इसका ड्रम भी डालेंगे। यहाँ पे इसकी अभी हम फिटिंग कर देते हैं। dump valve निकला हुआ है, उसको भी हमने फिट करना है। इसके जो मोटर है ये देखिए, यहाँ पे आपको मैं वायर दिखाता हूँ। तीन वायर आती हैं, तीनों के कनेक्शन करने हैं। दो वायर कंडेंसर की होती हैं, एक जो मेन सप्लाई होती है। तो यहाँ पे तीनों के कनेक्शन करने हैं। ये देखिए यहाँ पे ये ड्रम है, तो ड्रम का फॉल्ट था यहाँ पे मेन तो, तो उसके बाद सील का भी फॉल्ट आ गया क्योंकि मोटर के अंदर ही रोड थी। ये ड्रम है Videocon की machine का और ये हम न्यू लेके आए हैं वो वाला ड्रम है। तो अभी जो ओल्ड वाला ड्रम है उसको तो साइड में कर देंगे, न्यू वाला ड्रम है वो आपको फिट करके दिखाएंगे कि इसको कैसे फिट करना है। तो अभी जो कनेक्शन कनेक्शन कर देते हैं हम थोड़े से, मोटर को डाल के अच्छे से इसकी फिटिंग हो जाएगी, कनेक्शन हो जाएंगे। उसके बाद सील लगा देंगे। सील लगाने के बाद जो ड्रम है वो भी आपको डाल के यहाँ पे दिखाएंगे कि कैसे ड्रम की फिटिंग होती है, तो ड्रम को निकालना कैसे जाता है। यहाँ पे ये देखिए जो मोटर होती है साइड से आप ऐसे बड़ी आसानी के साथ उसको निकाल सकते हो और डाल सकते हो।
काफ़ी मशीनों के अंदर क्या होता है कि उसको नीचे से पूरा खोलना पड़ता है, तो इस machine के अंदर हमें काफ़ी स्पेस मिल गई थी, इसलिए हमने इसको ऐसे ही निकाल लिया। ये देखिए हमारी जो मोटर है अपनी जगह पे प्रॉपर तरीके से फिट हो गई है। अभी इसका जो ड्रम है वो लगाएंगे हम। सील हमने लगा दिया, हमने आपको पहले दिखाया था कि सील भी इसके अंदर नहीं थी, तो सील भी हमने न्यू यहाँ पे लगा दी है। दो तरह की सील आती है, एक आती है लोक वाली, एक आती है जैसे आपका बोल्ट होता है चूड़ियाँ चढ़ती हैं वैसे वाली। हम यहाँ पे जो चूड़ी वाली लेके आए हैं तो हमने इसको स्लोचन लगा के अच्छे से फिट कर दिया है। अभी ड्रम दिखा रहा हूँ मैं आपको, ये होता है ड्रम, तो इसको ही आपने फिट करना है। जो फॉल्ट आया था ये टूट गया था, अभी इसको हम फिट कर देते हैं यहाँ पे। ये देखिए प्रॉपर तरीके से आपका जो ड्रम है वो फिट हो गया है। तो ऐसे हम फिट करते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आती है लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए कीजिए। Thank you for watching my video.